बच्चो चेप्टर 2 की एकसासाइज आपकी लेफ्ट थी तो मैं उसके बारे में आपको बता दे रही हूँ डेट 19 में 2020 यह चेप्टर 2 है और डे टूसडे इसके ट्रू-फॉस है बच्चो तो ट्रू-फॉस की बारे मैं सबसे इसके बारे बात कर लेते हैं 1st true, 2nd true, 3rd true, 4th false, 5th true, 6th true, 7th true इसमें सभी true हैं बस एक 4th वाला है वो क्या है? false है चलिए Next, Phillips तो इसमें जो 1st वाला है उसमें आएगा Athenians 2nd dreadful, 3rd courage, 4th secured, 5th flapping 6th fluttered, 7th perished तो यह fill in the blanks है जो आपको अपनी book में fill करने है अब बात करते हैं बच्चो Last exercise की D exercise तो D exercise में बच्चो आपको करना क्या है? कि arrange the sentences as they appeared in the text तो इसमें बच्चो आपकी जो book है आपकी book में 7 sentences यह note हो रहे है बट वो sequence में नहीं है तो मैंने क्या किया है? कि मैंने इनको sequence में लगाया है तो इसी तरीके से बच्चो आपको अपनी book में भी note करना है तो उसमें space भी आए है तो उसमें आपको note करना है यह तो अचाँ पता लुगाए है कि आपकी नहीं है कि पस्ते लुगाए है कि थालोगाए और सहे हैं Jackie वोड केरी हिम हायर एंड हायर फिफ्थ ब्लेजिंग सन बीड डाउन एंड सॉफ्टेंड दा वेक्स देट हेल्ड दा फैदर्स तोगेदर शिक्स ही हरीड टू सेव हिम बट इट वस तू लेट और लास्ट सैवन है बच्चो, ही वस व्यूरेट इन अब लेस नेम्ड इकारिया, इकारिया बच्चो आपको सिंगल कॉमा, सिंगल कॉटेशन में मैंने लिखा, इसी तरीके से आपको लिखना है इकारिया इन हिस मेमोरी, तो बच्चो ये चैप्टर टू आपका पूरी तरीके से कम्प्लीट हो गया अब chapter 3 आपका start होगा ये वाला जो homework है बच्चो आपको chapter 1 और chapter 2 अब तक आपके complete हो गए तो ये वाला homework बच्चो आपको किस में करना है English First की जो Fair Notebook है उसमें करना है साथी साथ बच्चो मैं आपको एक चीज और बता दे बान हलांकि आपने ये कर लिया होगा और मैं आपको classroom बताती हूँ जब आप new session की books और new notebooks और notebooks purchase करते हो तो उसमें वाला जो आपको क्या करना है आपको cover करना है तो I hope कि आप ऐसा कर लोगे तो ये था वाला आज का homework Thank you